सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजारों के चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश शेट्टी और बाजारों की चाल में आप सभी के लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं कृषि फसल बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और उस पर हमारे एक्सपर्ट की क्या राय रहेगी। लेकिन आगे कृषि फसल बाजार का अपडेट शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि लगातार कोरोना के जो मामले हैं लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। दिल्ली में काफ़ी पाबंदियां लग चुकी हैं। आज भी दिल्ली के जो सीएम हैं अरविंद केजरीवाल, उन्होंने काफ़ी बड़ा फैसला लिया है। दिल्ली में ज़्यादातर चीज़ें बंद कर दी गई हैं, जो ऑफिस हैं उनको भी बोल दिया गया है साफ साफ कि वर्क फ्रॉम होम पर लौट जाएं एक बार फिर से, क्योंकि कोरोना के जो केसेस हैं लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। मुंबई की बात करें तो मुंबई में भी काफ़ी ज़्यादा मामले निकल के सामने आ रहे हैं और आसपास के भी इलाकों में काफ़ी ज़्यादा केसेस देखने को मिल रहे हैं। ऐसे में जब लॉकडाउन लगता है या फिर कह सकते हैं कि पाबंदियाँ लगती हैं तो सबसे बड़ा जो ज़ोर पड़ता है वो कारोबार पर पड़ता है, क्योंकि कारोबार ही देश की अर्थव्यवस्था है। कारोबार ठप हो जाते हैं, अगर कारोबार ठप रहेंगे तो लोगों की, आमजनों की जो आमदनी होती है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट कर जाती है, क्योंकि सरकारी नौकरी वालों की तनख्वाह तो एक तारीख पर आ जाती है, लेकिन प्राइवेट नौकरी वालों को निकाल दिया जाता है या फिर उनकी सैलरी कट कर दी जाती है। अगर या फिर अगर बात करें बिज़नेस की तो बिज़नेस भी काफ़ी कम देखने को मिलते हैं, सप्लाई बाधित हो जाती है, लॉकडाउन लगा रहता है, ट्रांसपोर्टेशन में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, लेबर कॉस्ट वगैरह वगैरह जैसी चीज़ें कारोबारियों को देखनी पड़ती हैं। तो अगर आप भी लॉकडाउन लगने से डर रहे हैं कि कहीं एक बार फिर से लॉकडाउन लग जाए और आपका काम व्यापार बंद ना हो जाए, तो ऐसे में अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका कारोबार उठाने के लिए आ गई है माई बिग ब्लिस ऐप। अब सारी जिम्मेदारियां आप माई बिग ब्लिस ऐप को दे दीजिए। लॉकडाउन के दौरान माई बिग ब्लिस ऐप आपको आप अपने घर से फ्री में, मुफ्त में अपनी सेल बढ़ाने का मौका दे रही है। घर बैठे बैठे सेल बढ़ा सकते हैं और करना छोटा सा ये काम होगा, फ़ोन में माई बिग ब्लिस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको इस पर अपनी दुकान रजिस्टर करनी है। ज़रूरी नहीं है कि आप पहले से कोई दुकानदार ही हो तभी इस पर दुकान रजिस्टर कर सकते हैं, अपना स्टोर बना सकते हैं। अगर आप कोई हाउसवाइफ हैं, स्टूडेंट हैं या एम्प्लॉई हैं, अपनी साइड इनकम जनरेट करना चाह रहे हैं या फिर अपना कुछ नया स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तब भी आप माई बिग ब्लिस ऐप पर अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं। कहीं किसी तरह की कोई कंपनी रजिस्टर नहीं करनी। अगर आप फल सब्जियां भी बेचना चाहते हैं तो आप माई बिग ब्लिस ऐप पर वो भी बेच सकते हैं। कपड़े बेचना चाह रहे हैं, मोबाइल फ़ोन बेचना चाह रहे हैं, खाने का सामान बेचना चाह रहे हैं, माई बिग ब्लिस ऐप के ज़रिए हर तरह का कारोबारी जुड़ सकता है, वो भी मुफ्त में अपनी सेल बढ़ा सकता है। इसी के साथ शुरुआत कर लेते हैं आज की कृषि फसल बाजार की अपडेट की। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे कैसा सीड से।
देख रहे हैं यहाँ पे कैसा सीड का जनवरी वादा पाँच हज़ार नौ सौ अट्ठावन पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, पाँच हज़ार नौ सौ छिहत्तर का ही लगा चुका है, एक फीसदी की तेजी है। देख रहे हैं कि कैसे सीड का वायदा बाजार आज तेजी के साथ कारोबार करता नजर आ रहा है, हल्की सी बढ़त देखने को मिली है, छह हज़ार के करीब जाता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि आपको बता दें कि कैसा सीड का जो प्रोडक्शन है पिछले तीन साल में कम रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। जो आंकड़े निकल के सामने आए हैं अभी तक हमारे पास वो लगभग पंद्रह दशमलव नौ आठ लाख हेक्टेयर का है, यानी कि पिछले तीन सालों में कैसा सीड का जो प्रोडक्शन है, जो उत्पादन है भारत में वो कम रह सकता है और पंद्रह दशमलव नौ आठ लाख हेक्टेयर रह सकता है। आपको बता दें कि कैसे की जो डोमेस्टिक डिमांड और जो एक्सपोर्ट डिमांड है अभी वो इतनी खास देखने को नहीं मिल रही है, बीच में भी थोड़ी ठीक हुई थी, लेकिन अब ओमिक्रॉन के जो केसेस निकल के सामने आ रहे हैं, लेकिन अब ओमिक्रॉन के जो केसेस निकल के सामने आ रहे हैं और ओमिक्रॉन के केसेस निकल के सामने आ रहे हैं, ऊपर से एक्सपोर्ट डिमांड भी हिट कर गई है। एक्सपोर्ट डिमांड भी कुछ ज़्यादा खास देखने को नहीं मिल रही है क्योंकि विदेशों में भी कोरोना के लगातार केसेस देखने को मिल रहे हैं। अगर विदेशों में भी एक्सपोर्ट डिमांड निकलती तो कैस्टर सीड का वायदा बाजार भारत में थोड़ा उठता नज़र आता है, लेकिन ज़्यादा अभी उछाल देखने को नहीं मिल रहा है। अभी जो डोमेस्टिक डिमांड है वो भी धीरे-धीरे थोड़ी तेज हुई थी, लेकिन अब अगर कोरोना की केसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, लॉकडाउन वाली स्थिति लगती है, तो हो सकता है कि कैस्टर सीड एक बार फिर से लुढ़कता हुआ नजर आए। यहीं से बात करें अगर अब बिनौला खल की, तो देख रहे हैं कि बिनौला खल का जनवरी वादा तैंतीस सौ आठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, आधे फीसदी से ज़्यादा की करेक्शन। देख रहे हैं कि बिनौला खल का जनवरी वादा आधे फीसद से ज़्यादा की गिरावट के साथ ट्रेड करता नजर आ रहा है। <coughs> आपको बता दें कि बिनौला खल इस बार काफ़ी तेजी की ओर जाता नजर आ चुका है। आपको बता दें कि एक्सपर्ट्स का यही मानना है कि बिनौला खल में तेजी का जो असर है वो कॉटन की वजह से देखने को मिल रहा है। दरअसल इस बार कॉटन का उत्पादन कम है, कॉटन का उत्पादन कम है, कॉटन के बीजों की उपलब्धता थोड़ी कम है और अगर इनकी उपलब्धता कम रहेगी तो कॉटन खली भी, जो कि कॉटन के बीजों से निकाले गए तेल के बचे वेस्ट को कहा जाता है, उससे अगर वो कम रहेगा तो बिनौला खल का उत्पादन भी कम रहेगा। अभी तक एक्सपर्ट्स ये बता रहे हैं कि जो आंकड़े निकल के सामने आ रहे हैं लगभग 10 से 15 फीसदी बिनौला खल के उत्पादन में इस बार कमी देखने को मिली है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि बिनौला खल की कीमतों में सपोर्ट मिलता नजर आ रहा है। एक तो बिनौला खल की कमी, दूसरा कपास बीज और कपास की कीमतों में तेजी का असर भी बिनौला खल की कीमतों पर देखने को मिल रहा है। और दूध उत्पादन में इस बार कमी देखने को मिली है और बिनौला खली एकमात्र ऐसा उत्पाद है जो पशुओं में दूध की मात्रा को और दूध की फैट की मात्रा को बढ़ा सकता है, जिसकी वजह से बिनौला खल की डिमांड लगातार निरंतर बनी हुई है। लेकिन आज जो करेक्शन बनी है उसका भी कोई मुख्य कारण है, वो आपके साथ साझा कर देता हूँ। दरअसल हम देखते हैं कि जब भी किसी भी प्रोडक्ट के दाम ज़्यादा बढ़ जाते हैं या फिर कहिए किसी भी चीज़ के दाम ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो आम जनों को उसको खरीदने में थोड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अब बिनौला खल तो तेज हो गया है, बिनौला खल के व्यापारियों को अच्छी कीमत मिलने की उम्मीद है और अच्छी कीमत हम देख भी रहे हैं कि मिल सकती है, लेकिन पोल्ट्री इंडस्ट्री की जहाँ जिन जिन इंडस्ट्री में बिनौला खल का इस्तेमाल किया जाता है उन इंडस्ट्रीज़ की लागत बढ़ गई है, जिसकी वजह से अब वो धीरे धीरे ऊंची कीमतों पर बिनौला खल की जो खरीद फरोख्त है वो थोड़ी कम कर रहे हैं। इसी की वजह से आज हमने बिनौला खल की कीमतों में एक करेक्शन बनते हुए देखी है और हो सकता है कि अभी जो करेक्शन है आगे जारी रहे, लेकिन आगे जाके कीमतें उठेंगी भी ज़रूर। मार्च 2022 तक बिनौला खल की कीमतों में काफ़ी शानदार रिटर्न देखने को ज़रूर मिलेगा। जानकारों का यही मानना है कि बिनौला खल अड़तीस सौ से 4000 तक के भी लेवल्स दिखा सकता है। तो बिनौला खल साल 2022 में कमोडिटी का राजा बनकर भी उभर सकता है। बिनौला खल में आगे जाके काफ़ी शानदार तेज़ी भी देखने को मिल सकती है। बात करें यहाँ से अगर अब मसालों की, तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिया का जनवरी वादा 9500 पर ट्रेड कर रहा है, हल्की सी करेक्शन है। आपको बता दें कि इस बार धनिया की बुआई कम ही देखने को मिली है, शॉर्टेज देखने को मिल रही है, पाइपलाइन भी खाली है और जो कैरी फॉरवर्ड स्टॉक है धनिया का वो भी कम ही बताया जा रहा है। बुआ बुआई के रकबे में भी जो मुख्य उत्पादक राज्य हैं, फॉर एग्जांपल जैसे गुजरात हुआ, आपका राजस्थान हुआ, वहाँ पर धनिया की कीमत रकबे में, बुआई के रकबे में कमी देखी गई है, जिसकी वजह से कीमतों में गिरावट देखने को मिल रही है। धनिया का अगर स्टॉक काफ़ी कम रहता है और डिमांड ज़्यादा बढ़ जाती है तो हो सकता है कि धनिया की कीमतों में उछाल और देखने को मिले। बात करें जीरे की, तो जीरे का जनवरी वायदा देख रहे हैं साढ़े सत्रह हज़ार पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, मामूली सी बढ़त के साथ। देख आपको बता दें कि जीरे की जो एक्सपोर्ट डिमांड है और जो एक्सपोर्टर्स हैं अब वो थोड़े थोड़ा मार्केट में ऐसे सेंटीमेंट्स बन गए, मार्केट में एक्सपोर्ट की यानी निर्यात की जो बातें हैं वो चालू होना शुरू हो गई हैं, जिसकी वजह से जीरे की कीमतों को कहीं ना कहीं सपोर्ट मिलता नज़र आ रहा है। अगर जीरे की एक्सपोर्ट डिमांड निकलती है तो जीरे की कीमतों में और तेज़ी देखने को मिल सकती है। बात करें अगर हल्दी की, तो हल्दी का अप्रैल वादा देख रहे हैं साढ़े दस हज़ार पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। हल्दी की भी हमने क्रॉप हाल ही में जो साउथ इंडिया में यानी दक्षिण भारत में जो बारिश हुई थी उसमें तबाह होते हुए देखी है, लगभग चालीस से पचास फीसदी हल्दी की जो क्रॉप है वो ख़राब होती हुई नज़र आई है, जिसकी वजह से हमने हल्दी की कीमतों में तेज़ी बनते हुए देखी है। और दूसरा, अब जैसे कोरोना की केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं तो उसकी थोड़ी खपत भी बढ़ी है और दूसरा अभी विंटर सीज़न की भी डिमांड रहती है, तो जिसकी वजह से हल्दी की कीमतों को अभी थोड़ा सपोर्ट मिलता नज़र आ रहा है। आपको बता दें कि जैसे अभी शादी ब्याह का सीज़न है, अगर लॉकडाउन वाली स्थिति नहीं रहती है तो मसालों की मांग थोड़ी बनी रहेगी डोमेस्टिक लेवल पर, घरेलू लेवल पर। और दूसरा, आगे अब रमज़ान है, फिर होली है, मसालों की जो मांग है निकल सकती है, एक्सपोर्ट डिमांड और अच्छी निकलेगी, जिसकी वजह से मसालों में तेज़ी बनी रहने के आसार हैं। तो मसालों में भी साल 2022 में अच्छी कीमतें देखने को मिल सकती हैं।
बात करें यहाँ से अगर मसालों के बाद गवार गम की, तो गवार गम का देख जनवरी वादा देख रहे हैं 11,450 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। गवार सीड का जनवरी वादा तिरसठ सौ पैंतालीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि गवार गम और गवार सीड आज भी ठीक ठाक तेजी के साथ ट्रेड करते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि ग्वार के फंडामेंटल्स तो मजबूत हैं, लेकिन ग्वार ऐसी कमोडिटी है जो काफ़ी कम इंडस्ट्री, मान के चलिए कि बहुत ही सीमित दायरे में इसका इस्तेमाल किया जाता है। हर इंडस्ट्री ग्वार का यूज़ नहीं करती है, बहुत ही कम इंडस्ट्रीज़ हैं जहां पर ग्वार का इस्तेमाल किया जाता है। और ग्वार में ट्रेडिंग करने वाले और जो उत्पादक हैं ग्वार के वो भी काफ़ी कम हैं, जिसकी वजह से ग्वार की जो मंदी तेज़ी है वो काफ़ी कम लोग के हाथ में रहती है। और जो बड़े व्यापारी हैं, जो बड़े कारोबारी हैं, जो ग्वार की बड़े बॉडीज़ के हेड्स वगैरह होते हैं, वो इसकी मंदी तेज़ी आराम से तय कर पाते हैं, जिसकी वजह से देखते हैं कि ग्वार के अंदर वॉलेटिलिटी जो होती है वो ज़्यादा देखने को मिलती है। हालांकि हाल फिलहाल में जो बारिश हुई थी उसकी वजह से ग्वार की जो फसल है वो दागी हुई है। मंडियों के अंदर अच्छी क्वालिटी की ग्वार उपलब्ध नहीं है, लो क्वालिटी की ग्वार ज़्यादा देखने को मिल रही है, जिसकी खरीद फरोख्त इतनी नहीं है और उत्पादन इस बार कम है। तो फंडामेंटल्स तो मजबूत हैं, लेकिन अभी हाल फिलहाल में इतनी मांग निकल के सामने नहीं आ रही है। हालांकि साल 2022 में ग्वार की आ, एक्सपोर्ट में पाँच फ़ीसद बढ़त की उम्मीद की जा रही है कि विदेशों से इसकी जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो निकल सकती है, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत ग्वार की जो कीमतें हैं वो उठती नज़र आ सकती हैं। एक्सपर्ट्स का भी यही मानना है कि ग्वार में भी हाल फिलहाल में उठापटक रहेगी, लेकिन लंबी अवधि की बात करें तो लंबी अवधि में ग्वार गम और ग्वार सीड की कीमतों में तेजी का ही रुझान है। बात करें यहाँ से अगर आप soyabean की, तो soyabean का जनवरी वादा देख रहे हैं चौंसठ सौ बीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, चौंसठ सौ साठ का हाई लगा चुका है, लगभग आधे फीसदी से ज़्यादा की करेक्शन है। देख रहे हैं कि soyabean का जनवरी वायदा आज तिरसठ सौ के ऊपर ही सस्टेन है। सुबह को देख रहे थे कि आज चौंसठ सौ के ऊपर ही सस्टेन है, चौंसठ सौ पर सुबह ही ट्रेड करता नजर आ रहा था और अभी भी देख रहे हैं चौंसठ सौ के ऊपर ही ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि soyabean में अभी एक रेंज देखने को मिल रही है जानकारों के अनुसार, जो नीचे में 5900 से लेकर ऊपर में पैंसठ सौ तक रहेगी। अभी हाल फिलहाल में थोड़ा स्टार्टिंग में soyabean की कीमतों में ऐसा रुझान रह सकता है वायदा बाजार के अंदर, क्योंकि हमने वायदा बाजार में काफ़ी कम्युनिटीज़ पर बैन भी लगता हुआ देखा है, जिसकी वजह से soyabean की कीमतों पर असर पड़ता नजर आया। लेकिन ये सिर्फ वायदा बाजार की बात है। अगर बात करें अगर हाजिर बाजार की, तो हाजिर बाजार में वायदा बाजार से ज़्यादा कीमतें देखने को मिली हैं। पैंसठ सौ से लेकर सड़सठ सौ तक हाजिर बाजार में इस समय soyabean की कीमतें देखने को मिल रही हैं। पहले के मुकाबले थोड़ी बढ़त है, लेकिन जो किसानों को उम्मीद थी कि दस हज़ार बारह हज़ार तक soyabean जाएगी, वो कीमत देखने को अभी भी नहीं मिली है। आपको बता दें कि विदेशों के अंदर आ, जैसे साउथ अमेरिका हो गया, साउथ अमेरिका में आपका ये ब्राज़ील हुआ, अर्जेंटीना हुआ। ब्राज़ील और अर्जेंटीना में soyabean की जो फसलें हैं वो गर्म मौसम के चलते, यानी कि वहाँ पे जो सूखा पड़ रहा है उसके चलते ख़राब हो सकती हैं, जिसकी वजह से ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन पहले के मुकाबले, यानी पिछले साल के उत्पादन का जो अनुमान लगाया गया था उसके मुकाबले कम रह सकता है। और ब्राज़ील और अर्जेंटीना का अगर सोयाबीन का उत्पादन कम रहता है तो ये वैश्विक सोयाबीन की कीमतों पर असर डाल सकता है। अब ऐसा इसलिए क्योंकि ब्राज़ील और अर्जेंटीना सोयाबीन के मुख्य उत्पादक देशों और निर्यातक देशों में से एक है। अगर वहाँ पर सोयाबीन की उत्पादन में कमी देखने को मिलती है, सोयाबीन के उत्पादन में, तो वैश्विक सोयाबीन के उत्पादन में कमी देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से सोयाबीन का जो बाज़ार है वो उठता हुआ नज़र आ सकता है। आपको बता दें कि सोयाबीन में तेज़ी के चलते विदेशों में सोया खली की भी कीमतों में तेज़ी देखने को मिली है। विदेशों में सोया खली की डिमांड बढ़ी है, कीमतें भी बढ़ी हैं। आपको बता दूँ कि आ, ये जो भारतीय सोया खली है, भारतीय सोया खली की थोड़ी एक्सपोर्ट में कमी देखने को मिली है, क्योंकि कीमतें ज़्यादा हैं विदेशों, विदेशी सोया खली के मुकाबले भारतीय सोया खली की जो कीमतें हैं वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली है, जिसकी वजह से जो विदेशी विदेश हैं वो भारतीय सोया खली को ऊंची कीमतों पर खरीदने से बच रहे हैं। लेकिन डिमांड ठीक ही देखने को मिल रही, आ, डिमांड है, लेकिन ऊंची कीमतों रहने की वजह से सोया खली का एक्सपोर्ट थोड़ा डाउन हुआ है और विदेशों में भी सोया खली की कीमतों में तेज़ी बनी हुई है। आप बता दें कि एक्सपर्ट्स का भी यही मानना है कि आगे जाके सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी देखने को मिल सकती है और जो किसान है, किसानों को भी यही उम्मीद है कि आगे जाके सोयाबीन की कीमतों में उन्हें तेज़ी देखने को मिल सकती है और इसी वजह से किसानों ने अब सोयाबीन को फिर से स्टॉक करना यानी होल्ड करके चलना, रोक कर चलना शुरू कर दिया है, क्योंकि किसानों को भी पता है कि विदेशों में सोयाबीन की कीमतों में लगातार तेज़ी बनी हुई है और जो भारत है वो खाद्य तेलों में आत्मनिर्भर नहीं बना है, जिसकी वजह से भारत को काफ़ी बड़े पैमाने पर अपनी ज़रूरत से ज़्यादा का खाद्य तेल विदेशों से आयात करना पड़ता है। तो अगर विदेशों में थोड़ी भी घटबढ़ होती है तेल तिलहन की कीमतों में, उसका असर भारतीय तेल तिलहन बाजार पर ज़रूर पड़ता नज़र आता है। और यही वजह है कि सरकार की लाख कोशिशों के बावजूद भी, सरकार द्वारा उठाए गए कई कदम के बावजूद भी, जैसे कि ड्यूटी फ्री कर देना, आयात शुल्क कम कर देना, उसके बावजूद भी अगर विदेशों में कीमतें तेज होती हैं तो उसका असर भी तब भी भारत में तेल तिलहन के बाजार पर पड़ता नजर आता है। और यही वजह है कि हम सोयाबीन को आगे जाके तेज होता हुआ ज़रूर देखेंगे। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक साल 2022 में सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो थोड़ी नरमी वाली रह सकती हैं स्टार्टिंग डेज में अगर बात की जाए, लेकिन छः महीने के अगर छः महीने का आउटलुक लिया जाए साल 2022 में तो अमित सरेजा के मुताबिक सोयाबीन छः महीने के अंदर 8000 और पूरे साल का आउटलुक लिया जाए साल 2022 का तो साल 2022 में पूरे एक साल के अंदर सोयाबीन अमित सरेजा के मुताबिक 10,000 तक के लेवल्स दिखा सकती है। तो सोयाबीन की कीमतों में ओवरऑल अमित सरेजा के मुताबिक तेजी का ही रुझान देखने को मिलेगा, क्योंकि विदेशों में तेजी बनेगी, उसका असर हम सोयाबीन की कीमतों पर हाजिर पर भी पड़ता हुआ देख सकते हैं और वायदा बाजार पर भी। अगर आगे कमोडिटीज़ बैन नहीं होती हैं तो वायदा में भी और तेज़ी देखने को ज़रूर मिलेगी। यही सब बात कर लेते हैं प्याज की। तो प्याज में हमने देखा है कि कीमतें तो पहले थोड़ी नरमी वाली देखने को मिली, थोड़ी क्या काफ़ी ज़्यादा नरमी वाली देखने को मिली थी। इस बार प्याज के किसानों को बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ था साल 2021 के अंत होते होते। बीच में जब थोड़ा आ, सावन ख़त्म हुआ था तब जो प्याज की जो कीमतें थी थोड़ा उठना शुरू हुई थी, लेकिन इतनी भी नहीं उठी थी कि जो साल 2020 वाला हाल देखने को मिले। साल 2020 में प्याज की कीमतों में बेतहाशा बढ़ोतरी थी, जिसकी वजह से इस बार किसानों ने प्याज की ओर ज़्यादा रुख किया। जैसे अलवर जिला, जहाँ से प्याज की काफ़ी ज़्यादा सप्लाई होती है, महाराष्ट्र में भी, महाराष्ट्र तो खैर पूरा हब ही है, लासलगांव mandi है एशिया की सबसे बड़ी प्याज mandi, वहाँ पर प्याज का हब ही कहा जाए उसको तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ज़्यादातर किसानों ने प्याज की बुआई करी, काफ़ी ज़्यादा पैसे भी खर्च किए, लेकिन इस बार मौसम ने साथ नहीं दिया। बेमौसम बारिश ने महाराष्ट्र के किसानों की खासकर प्याज की नर्सरी तक बर्बाद कर दी। स्टॉक की हुई प्याज भी बर्बाद हो गई नम, ज़्यादा नमी के कारण, और नर्सरी भी बर्बाद हो गई। महाराष्ट्र के साथ साथ हमने अन्य राज्यों में भी प्याज की फसलें खेत खराब होते हुए देखी हैं। पूरे पूरे खेत तबाह हो चुके थे बारिश की वजह से, जिसकी वजह से इस बार प्याज जो किसान हैं उन्होंने अपने प्याज को रोकने की बजाय अब मजबूरी में कम दामों पर बेचना सही समझा, क्योंकि अगर किसान उसको होल्ड कर लेते, प्याज को रोक लेते, जो भीगी प्याज थी, गीली वाली जिसमें ज़्यादा नमी थी, तो वो सड़ ही जाती होल्ड रुके रुके। उससे बेटर किसानों ने यही समझा कि इसको निकाल दिया जाए कम दामों पर तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि दाम ना मिलने से अगर उसके दो पैसे मिल जाएं तो वो ज़्यादा बेटर है। इसलिए किसानों ने अपनी जो प्याज थी वो निकाल दी। और मंडियों में भी प्याज के जो दाम है वो भी कुछ खास देखने को नहीं मिल रहे हैं। जो व्यापारी हैं किसानों से प्याज काफ़ी मंदे दाम पर खरीद रहे हैं। हालांकि अब जैसे सर्दियां आ गई हैं तो सर्दियों में प्याज की जो खपत है वो थोड़ी बढ़ जाती है। जो आम जनता है वो प्याज को सब्जियों में ज़्यादा खाती है, अब तली भुनी चीज़ें भी ज़्यादा खाई जाती हैं सर्दियों के अंदर। और दूसरा, सर्दियों में नॉनवेज ज़्यादा खाया जाता है, मांसाहार ज़्यादा किया जाता है, और नॉनवेज में प्याज की जो खपत है वो ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से प्याज की जो डिमांड है सर्दियों में वो थोड़ी बढ़ जाती है। और दूसरा, अभी अगर सप्लाई बढ़ गई है तो कीमतों में भी थोड़ा बहुत सुधार ज़रूर हुआ है, लेकिन अगर बारिश नहीं होती है तो ही आगे चल के प्याज की जो कीमतें हैं थोड़ा बहुत सुधार उनमें देखने को मिल सकता है। अदरवाइज़ अगर बारिश फिर से हो गई तो जो प्याज की जो कीमतें हैं वो दोबारा लुढ़कती हुई नज़र आएंगी।
तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसल किस भाव पर ट्रेड करती नजर आ रही है, आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है और जानकारों की क्या राय थी। फिलहाल बाजारों की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन अब कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।
फिर से आ गया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।